बिग बॉस के घर में अली गोनी की हो गई है री एंट्री जैसा कि आप सभी जानते हैं कि पिछले हफते अली गोनी ने जैस्मीन हसीन के लिए घर से आउट हो जाना बहतर समझा था और अब अली गोनी एक बार फिर बिग बॉस के घर में वापस लोट आए हैं अली और जैस्मीन का रिष्टा पहले से भी जादा स्ट्रॉंक हो गया है क्योंकि दोनों ने ही अपने रिलेशन्शिप को ओफिशल कर दिया है जैस्मीन ने नैशनल टेलिवीजिन पर सब को कह दिया है कि वो अली गोनी से बहुत प्यार करती है वहीं अली तो कभी भी अपने रिष्टे को छिपाना नहीं चाहते थे वहीं वीकेंड का वार अली और जैस्मीन के फैंस के लिए बहुत ज़ादा खास होने वाला है क्योंकि वीकेंड के वार पर सभी कंटेस्टेंस के सामने अली और जैस्मिन करने वाले हैं एक दूस्टे से अपने प्यार का इसाथ अभी तक जो बात तेज इंडिरेक्ली हो रही थी अब वो डिरेक्ली आपको होती हुई नजर आएंगी और आपको अली और जैस्मिन का एक proposal सीम देखने को मिलेगा जहां पर अली और जैस्मिन एक दूसरे से नैशनल टेलिवीजन पर सलमान खान के सामने एक दूसरे को प्रपोस्ट करते नजर आएंगे वही हो सकता है कि आने वाले दिनों में आपको जैस्मिन और अली की टास्क के दौरान शादी भी देखने को मिले ये शादी असली नहीं होगी लेकिन जैसा कि आपने एपिसोट में भी देखा होगा कि जैस्मिन भसीन की घर के अंदर शादी की बाते होना शुरू हो गई है और ये एक तरीके से हिंट है उस टास्क ही जो कि अगले हफ़ते की शुरूआत में घर के अंदर देखने को मिलेगा यानि कि जैस्मिन और अली की शादी ये घर के अंदर टास्क खिला जाएगा जहां पर घरवाले बनेंगे लड़की वाले और बराती जानि कि कुछ कंटेस्टन्ट अली की तरफ होंगे जो कि बनेंगे लड़के वाले तो वहीं जैस्मिन रचीन की टीम में लड़की वाले होंगे और दोनों के बीच में टास्क खिला जाएगा और जो टास्क जीतेगा उसे इमिनिटी पावर मिलेगी और यही टास्क आपको याद होगा कि पिछले सीजन में भी हो चुका है जहां पर शहनाज गिल्ट का स्वेंवर करके यह टास्क रखा गया था अब इसी तरीके का एक टास्क अब इस हफते भी होने वाला है जहां पर अली और जैस्मीन की शादी की रस्मे देखने को मिलेंगी वैसे भी इस सीजन में कोई भी रुमैंटिक कपल देखने को नहीं मिला है अली और जैस्मिन ऐसे में इस शो को वो रुमैंस का तड़का दे सकते हैं जो इस सीजन में मिसिंग नज़रा रहा है वैसे अली और जैस्मिन की शादी पर आपका क्या कहना है कमेंट करके बताएं और आप समेंट करके हमें ये भी बताएं कि स्टार्स के लिए आप कितने ज़ादा excited नजर आ रहे हैं वहीं अगर आपने हमारे चैनल क्रिस्वास इंडिया को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लेटेस अप्डेट्स के लिए ट्विटर, फेस्बूक, अंस्टग्राम पर पॉलो करना ना भूले.